इट्सके लिएस बीच एक और बड़ी खबर आ रही है सिद्ध उसका रुख करेंगे लेकिन यूज चंडी करते चरंजीत सिंग चंडी ने स्टीफा दिया है बड़ा फेर बदल पंजाब की सियासत में चंडी ने मुख्यमंत्री बद से स्टीफा दे दिया चंडी ने राजिपाल को अपना स्टीफा सौपा है जस तरीके से प्रिक्रिया होती है कि जब सत्ता परिवर्तन होता है तो मुख्यमंत्री को सत्ता परिवर्तन के बाद अपना स्टीफा राजिपाल को सौपना होता है और उसी कड़ी में चन्नी नराजपाल को स्तीपा सौपा है अब आरे साथ हमारे समबादाता अनिल कुमार चंडीगर से जोड़ चुके हैं सीधे उनका रुख करेंगे अनिल पूरी खबर को लिगाट अपडेट जाना चाहेंगे अपसे देखिए चरंग जीज सिंग चन्नी मुखे मंत्री उनकी तरफ से कैबिनेट की बैठक बुलाई गए थी साड़े ग्यारा बज़े के करीब अपने आवास पर ये बैठक बुलाई गए थी और तीन से चार मंत्री उनके आवास पर पहुँचे थे हाला कि कुछ मंत्री वर्च्वली बैठक में जुड़े थे और अंतिम मंत्रना जो है वो इस मंत्री मंडल की बैठक में की गई 110 दिन में सरकार की तरफ से जो विकार्ष के कारे किये गए थे उनको final approval इस cabinet की बैठक में दिया गया और इस मंत्री मंडल की बैठक के बाद कैबिनेट की बैठक के बाद चरंजी सिंग चनी जो सुखजिंदर सिंग रंधावा है उनके साथ पहुँचे थे राजभवन और यहां पर अपना स्टीफा उनकी तरफ से राजपाल को सौप दिया गया है इसके बाद चरंजी सिंग चनी बाहर आया और उनकी तरफ से कहा गया कि जो mandate जनता ने दिया है उसे हम सुखजिंदर करते हैं और साथ ही उन्होंने जो नई बनने वाली सरकार है उससे भी एक अपील भी की है उन्होंने उन्होंने कहा है कि जो भी विकास के कारे या जो फैसले सरकार की तरफ से लिए गयते हमने उन्हें अप्रूवल दे दिया है और जो नई सरकार बनेगी उन तमाम जो फैसले लिए गयता है सरकार की तरफ से उनको आगे बढ़ाते हुए चलेंगे आने लाप से यहां पर आप से यह भी जाना चाहेंगे कि अब मुझी मंतरी की बात कीज़े तो परिवर्तन हुआ है पंजाब में अगर आमाद्मी पार्टी की बात की जाए तो पहली बार उसे पंजाब की सत् है देखिए अभी आप समय तहर नहीं किया गया आज शाम को पांच साड़े पांच बजे मोहाली में विधायक दल की बैठा कामाद्मी पार्टी की तरफ से बुलाई गई है और वहां क्योंकि विधायक दल की बैठा की बुलाई जाती है विद्वत तोर पर सभी विधायको की तरफ से जो नेता को चुना जाता है विधायक दल के नेता को उसको चुना जाएगा वहां पर और इसके बाद की जो पत्रिया है वो एक जो पंजाब के राजयपाल है उनको पार्टी की तरफ से कामंतरंट दिया जाएगा सरकार बनाने का दावा जो है वो पेश किया जा है उसकी तरफ से क्या समय जो ढिबान है वह की जाती मिची Cाली कहा जाता है कि कि तो कल उसके लिए उससे पहले दावा पेश कर आ जाएगा कल का समय लिया जाएगा जो रिख Colonicism के तौर पर इसे किया जाएगा किस तरीके से इसे आगे किया जाएगा ये भी देखना होगा बिल्कुल आने लेक सवाल आपसे बहुत एहम पुजाब की राज़नीती को लेकर कॉंग्रेस में कही न कही एक लंबे समय से अंतरकले देखी हमने भी देखी आपने भी देखी और पूरी दुनिया ने भी देखी और भारत ने भी देखी ऐसे में कॉंग्रेस की अंतरकले का कही न कही विपक्ष ने फायदा उठा लिया खासकर आमादमी पार्टी एक बड़ा मेंडेट लेकर आई कांगर्स के किजी वरिस नेता से आपकी बाचेत हो पाई हो, कमी कहां रह गए थी? क्या कोई गलती हो गई थी या फिर उसको सुधारने की जरुवत थी कांगर्स को? देखे अभी फिलहाल आपसी मंतन किया जाएगा कांगर्स की तरफ से हार को लेकर और क्योंकि मंत्री मंदल की बैठक हुई ती उस दिश्चे तोर पर क्योंकि जब सभी मंत्री मौजूद हैं खुछ सीयम मौजूद हैं तो वहाँ पर एक मंत्रना रहती है कि आखिर हार की क्या वज़य हुई हाला कि इसको सामने नहीं रखा जाएगा अभी जिन भी नेताओं से मंत्रियों से बाग की गई है उनकी तरफ से ये कहा गया है कि जो मेंडेट दिया गया है जनता की तरफ से उसे स्विकार करते हैं हार के कारणों का मन्थन देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस की तरफ से आने वाले समय में किया जाता है क्या जो मजुदा परदेश अध्यक्ष है नवजो सिंग सिद्धून की तरफ से बैठक बुलाई जाएगी नेताओं की और उसमें क्या मन्थन जो है वो निकल कर स तरीके सा अब हसा शेप रहेगा इसके बाद क्योंकि अभी तक जो फैसला लिया गया था कॉंग्रेस हाई कमान की तरफ से वो कही ना कही सही नहीं बैठा और यही कारण रहा कि कॉंग्रेस से हो सत्ता से बाहर होना पड़ा है बिलकुल चले बहुत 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 शुक्रि कर दो